गोइंका के तीसरी जमात के प्यारे प्यारे बच्चों को मेरा खलूस भरा सलाम। बच्चों, आज का सबक शुरू करने से पहले एक ज़रूरी इत्तला। इस पीडीएफ को प्रिंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लफ्ज़ की किस्में को अपने वालिदैन की निगरानी में पढ़िए और समझिए। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, आज का हमारा उन्वान है लफ्ज़ की किस्में। हम पिछले वीडियो में लफ्ज़ पढ़ चुके हैं, तो आज हम उसकी कुछ किस्में पढ़ेंगे। बच्चों, क्या आपको पता है लफ्ज़ की कितनी किस्में होती है? लफ्ज़ की दो किस्में होती है, एक कलमा और दूसरा मुहम्मिल। बच्चों, लफ्ज़ की दो किस्में होती है। लफ्ज़ दो या दो से ज़्यादा हरूफ को जोड़ने से एक लफ्ज़ बनता है और उसकी दो किस्में होती है, कलमा और मुहम्मिल। बच्चों, कलमा किसे कहते हैं? बस जिन अल्फाज के कुछ माने होते हैं उनको कलमा कहते हैं। नल, कलम, लड़का वगैरह, ये कुछ लफ्ज़ बनाए गए हैं जिनके मानी हैं, तो उनको कलमा कहते हैं। और बाज़ अल्फाज ऐसे होते हैं जिनके कोई मानी नहीं होते हैं, उनको मुहम्मिल कहते हैं। बच्चों, यहाँ आप देख सकते हो विल, वलम, वड़का, ये तीनों लफ्ज़ है क्योंकि ये दो या दो से ज़्यादा हरूफ को जोड़ के बनाया गया है। लेकिन बच्चों, आप देख सकते हो इनके कोई मानी नहीं है, ये हमें समझ नहीं आ रहे हैं, तो इनको क्या कहते हैं? इनको मुहम्मिल कहते हैं। चलिए देख लेते हैं। बस मालूम हुआ, अब हमें क्या मालूम हुआ ये सब पढ़ने से कि लफ्ज़ की दो किस्में हैं, कलमा और मुहम्मिल। कलमा वो लफ्ज़ है जिसके कुछ मानी हो, मसलन मकान, हाथ, किताब वगैरह। मुहम्मिल वो लफ्ज़ है जिसके कुछ मानी ना हो, मसलन शकान, वात, वताब वगैरह। अब हम ये कहाँ इस्तेमाल करते हैं? हम एक जुमले में लिखते हैं जैसे मकान शकान, हाथ वात, किताब विताब। बच्चों, मुहम्मिल जो है वो अकेले किसी जुमले में इस्तेमाल नहीं होता है, वो हमेशा कलमा के साथ ही इस्तेमाल होता है। लफ्ज़ की दो किस्में होती है, कलमा है जो बामानी जैसे कलम, किताब, मकान। मुहम्मिल है जो बेमानी है जैसे वलम, विताब, शकान वगैरह। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ आया होगा। बाकी वस्सलाम।